नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे RITES यानी कि राइट्स की भर्ती के बारे में। आज की इस भर्ती के लिए दोस्तों आप इंडिया के सभी राज्यों से अप्लाई कर पाएंगे। मेल और फीमेल दोनों ही दोस्तों आज की भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इस भर्ती की नोटिफिकेशन जारी हो चुकी है। आज की इस भर्ती में आपको किसी भी प्रकार की फ़ीस का भुगतान नहीं करना, नहीं दोस्तों इसमें आपका कोई एग्ज़ाम होगा, आपका मेरिट बेसिस पे सिलेक्शन कर दिया जाएगा। दोस्तों इस भर्ती के लिए आज की डेट से अप्लाई होना शुरू हो चुका है। यदि आप चाहते हैं दोस्तों कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की रियल व ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो दोस्तों जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और इस भर्ती का लोकेशन क्या है। ये सारी इन्फॉर्मेशन दोस्तों हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज की भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो गाइज आगे बढ़ेंगे। दोस्तों जैसे बताया आज हम बात करने जा रहे हैं RITES यानी कि राइट्स की भर्ती के बारे में। ये दोस्तों Ministry of Railways में आता है और इस भर्ती के लिए आप इंडिया के सभी राज्यों से दोस्तों अप्लाई कर पाएंगे। मेल और फीमेल दोनों दोस्तों आज की भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों सैलरी की बात करें तो सैलरी आपको एज पर रूल्स दी जाएगी। पोस्ट वाइज सैलरी आप नोटिफिकेशन से पढ़ लीजिएगा। फीस की बात करें तो आज की भर्ती में दोस्तों आपको किसी भी प्रकार की फ़ीस का भुगतान नहीं करना। इस भर्ती के लिए दोस्तों आज की डेट से अप्लाई होना शुरू हो चुका है और इसकी क्लोजिंग डेट है दोस्तों, लास्ट डेट है इकतीस जुलाई 2022। दोस्तों ज़्यादा सिलेक्शन प्रोसेस की बात है तो इस भर्ती में आपका कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, आपका मेरिट बेसिस पे दोस्तों सीधे सिलेक्शन कर दिया जाएगा। दोस्तों ज़्यादा टोटल वैकेंसीज की बात है तो इसमें 91 यानी कि इक्यानवे वैकेंसी है। जहाँ तक अप्लाई मोड की बात है तो इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती होने जा रही है। तो गाइज इसमें भर्ती होने जा रही है ग्रेजुएट अप्रेंटिस की। इसमें इंजीनियरिंग तथा नॉन इंजीनियरिंग दोनों डिसिप्लिन की वैकेंसी है। इसके अलावा इसमें डिप्लोमा अप्रेंटिस की भर्ती है, ट्रेड अप्रेंटिस की भर्ती है, इसमें वेरियस ट्रेड्स एंड डिसिप्लिन की भर्ती है। दोस्तों क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन रखी गई है आईटीआई या डिप्लोमा या ग्रेजुएट कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे और आपकी क्वालिफिकेशन दोस्तों रेलेवेंट डिसिप्लिन में होनी चाहिए।
दोस्तों, इस भर्ती के लिए जो कैंडिडेट जिन्होंने दोस्तों इंजीनियरिंग डिग्री या डिप्लोमा इंजीनियरिंग एक सात दो हज़ार बीस से कर रखी है, वो इस भर्ती के लिए एलिजिबल नहीं है। यदि आपकी क्वालिफिकेशन एक सात दो हज़ार बीस के बाद है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। जहाँ तो दोस्तों आईटीआई तथा नॉन इंजीनियरिंग क्वालिफिकेशन वाले कैंडिडेट की बात है तो इनके लिए दोस्तों कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं है। इसके लिए दोस्तों आप फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए नोटिफिकेशन पढ़ लीजिएगा। दोस्तों, इस भर्ती की नोटिफिकेशन आप सामने देख सकते हैं, इसका लिंक दोस्तों मैंने दे रखा है। जहाँ तक दोस्तों आज की भर्ती के लोकेशंस की बात है तो इसमें लोकेशन के नाम है Delhi, Kolkata, Mumbai, Bhilai, Rajasthan and other locations. तो गाइज़ ये था शॉर्ट डिटेल आज की भर्ती का। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों यदि आप दूसरों का भला चाहते हैं तो इस वीडियो को अपने दोस्तों व जानकारों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। Thank you so much.